नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका D11 teams YouTube channel में। आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Kolkata Knight Riders versus Lucknow Super Giants के बीच होने वाले आईपीएल 2024 के मैच नंबर 28 के बारे में, जो कि खेला जाएगा ईडन गार्डन्स कोलकाता के ग्राउंड के ऊपर। देखो भाइयों, इस वीडियो के अंदर हम ईडन गार्डन्स कोलकाता के ग्राउंड की पिच का अंदाजा लगाएंगे। साथ ही मैं यहाँ पे आपको कोलकाता और लखनऊ की तरफ से कुछ ऐसे प्लेयरों के बारे में बताऊंगा जिनका सिलेक्शन तो कम रहेगा, लेकिन वो प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में ट्रम्प रह सकते हैं। तो ऐसे में अगर आपको अच्छी टीम बनानी है तो इस वीडियो को पूरा याद से देखिएगा। वही देखो दोस्तों, अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपको ऐसी वीडियोज हर रोज मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा 14 अप्रैल को दोपहर को तीन बज के तीस मिनट पे इंडियन टाइम के अनुसार। तो भाइयों वीडियो की स्टार्टिंग करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे Telegram का लिंक मिलेगा। या तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या पहला कमेंट चेक कर लो, वहां पे कुछ ऐसा आपको हमारे Telegram का लिंक मिलेगा, उस लिंक पे क्लिक करना और Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लेना है। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी वो आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं ईडन गार्डन्स कोलकाता के ग्राउंड के ऊपर इस साल आईपीएल के अंदर क्या रिकॉर्ड देखने को मिला है। देखो दोस्तों, इस साल आईपीएल 2024 के अंदर इस ग्राउंड के ऊपर अब तक एक मैच खेला गया है और वो मैच खेला गया था कोलकाता और हैदराबाद के बीच। उस मैच के अंदर कोलकाता ने पहले बैटिंग की, 208 रन बनाए 7 विकेट पे, हैदराबाद 204 रन बना पाए 7 विकेट पे और कोलकाता 4 रन से मैच जीत गई। और उस मैच के आपको कुछ ऐसी फर्स्ट रैंक की टीम देखने को मिली थी। और अगर उस मैच में हम कोलकाता के टॉप परफॉर्मर की बात करें तो फिलिप सोल्ट ने चौवन रन बनाए, रमनदीप सिंह ने 35 रन बनाए, रिंकू सिंह ने 23 रन बनाए, आंद्रे रसल ने 64 रन बनाए, 2 विकेट लिए और हर्षित राणा को 3 विकेट मिले। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में कोलकाता की तरफ से Philip Salt, Rinku Singh, Andre Russell, Ramandeep Singh और हर्षित राणा देखने को मिले थे। और उस मैच में कप्तान बने थे आंद्रे रसल, 64 रन और 2 विकेट के साथ। ये आपको उस मैच की फर्स्ट रैंक की टीम देखने को मिली थी। तब इस टीम के अंदर खास बात क्या है कि 5 प्लेयर आपको देखने को मिले थे बैट्समैन और विकेट कीपर सेक्शन से, 2 प्लेयर आपको देखने को मिले थे ऑलराउंडर सेक्शन से और 4 प्लेयर आपको देखने को मिले थे बॉलिंग सेक्शन से। और जो 4 प्लेयर आपको बॉलिंग सेक्शन में देखने को मिले थे ना, उनमें से 3 बॉलर आए थे जो पहले टीम बॉलिंग कर रही है। यानी आप इस टीम से आइडिया लेके एक टीम बना सकते हो। आप जब अपनी टीम बनाओ ना तो आप 5 बैट्समैन को लेके चल सकते हो अपनी टीम के अंदर, 2 ऑलराउंडर को ले सकते हो, जो टीम पहले बॉलिंग करे उसके 3 बॉलर और सेकंड बॉलिंग करने वाली टीम का एक बॉलर लेके एक ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हो, जिसके अंदर आंद्रे रसल एक सेफ कप्तानी वाइस कप्तानी का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है। बाकी देखो दोस्तों, पिच के बारे में बात करें ना तो काफी हद तक आप एक बैटिंग फ्रेंडली पिच मान के चल सकते हो, जिसके ऊपर बैट्समैन काफी क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। और कोलकाता के ग्राउंड के ऊपर लास्ट मैच के अंदर अगर हम बात करें तो 412 रन बने थे दोनों इनिंग को मिला के, पहली इनिंग में 208, दूसरी इनिंग में 204 रन, यानी बैट्समैन का दबदबा देखने को मिला था। बाकी टॉस होने के बाद पिच के रिगार्डिंग अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आती है वो मैं आपको बाद में Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके Telegram चैनल याद से ज्वाइन कर लीजिएगा।
अब देखो दोस्तों, हम बात कर लेते हैं Kolkata Knight Riders यानी केकेआर की आपको क्या प्लेइंग 11 देखने को मिल सकती है। देखो दोस्तों, कोलकाता की तरफ से अगर हम बात करें तो फिलिप सोल्ट और सुनील नारायण ओपनर, तीन नंबर पे अंगक्रिश रघुवंशी, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर, रमनदीप सिंह, रिंकू सिंह और आंद्रे रसल तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो वरुण चक्रवर्ती एक बॉलर, वैभव अरोड़ा दूसरा, अनुकूल रॉय तीसरा, मिचेल स्टार्क चौथा, आंद्रे रसल पांचवा और सुनील नारायण आपको छठा बॉलिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा कोलकाता की तरफ से। अब लास्ट मैच में इनका बॉलिंग का सीन देख लेते हैं। मिचेल स्टार्क ने तीन ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं लिया। वैभव अरोड़ा ने चार ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट लिए। अनुकूल रॉय ने 1.4 ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं लिया। उसके बाद सुनील नारायण ने चार ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया। वरुण चक्रवर्ती ने चार ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं लिया। और आंद्रे रसल ने एक ओवर की बॉलिंग की और कोई विकेट नहीं लिया। ये लास्ट मैच के अंदर हमें कोलकाता का बॉलिंग सीन देखने को मिला था। अब देखो दोस्तों, केकेआर की टीम ने लास्ट मैच से पहले बैटिंग की थी तो इनका इंपैक्ट प्लेयर था अनुकूल रॉय, जो सेकंड इनिंग में बॉलिंग करने आया था। अगर इनकी टीम फिर से पहले बैटिंग करती है तो अनुकूल रॉय इनका इंपैक्ट प्लेयर हो सकता है, लेकिन अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है उस केस में अंगक्रिश रघुवंशी है ना, वो इनका इंपैक्ट प्लेयर हो सकता है जो सेकंड इनिंग में बैटिंग करने आ जाएगा। एक चीज और, लास्ट मैच हर्षित राणा नहीं खेले थे इंजरी की वजह से। अगर हर्षित राणा फिट होते हैं तो ये मैच खेल सकते हो, इस ग्राउंड के ऊपर काफी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करते हैं। तो ये आपको केकेआर की मोस्ट प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन देखने को मिलने वाली है। अब देखो दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स यानी एलएसजी की तरफ से, देखो एलएसजी की तरफ से क्विंटन डिकॉक और केएल राहुल ओपनर, तीन नंबर पे देवदत्त पादिकल, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, Ayush Badoni, Krunal Pandya तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो रवि बिश्नोई एक बॉलर, यश ठाकुर दूसरा, नवीन उल हक तीसरा, अरशद खान चौथा बॉलर, उसके बाद कृणाल पांड्या आपको पांचवा बॉलिंग ऑप्शन इनकी तरफ से देखने को मिल सकता है और छठा बॉलिंग ऑप्शन मार्कस स्टोनियस है। हालांकि लास्ट मैच के अंदर आपको पता है क्या हुआ, लास्ट मैच के अंदर लखनऊ की टीम ने पहले बैटिंग की और लखनऊ का जो टॉप ऑर्डर ना वो जल्दी आउट हो गया था, उस वजह से इन्होंने दीपक हुड्डा को as a impact player use किया था। उसके बाद सेकंड इनिंग में कोई नया बॉलर बॉलिंग करने नहीं आया था, लेकिन इनका इंपैक्ट प्लेयर इस मैच के अंदर मनीमन सिद्धार्थ रह सकता है मोस्ट प्रोबेबली, जो कि एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है। अब लास्ट मैच में इनका बॉलिंग सीन देख लेते हैं। अरशद खान ने 3.1 ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं लिया। नवीन उल हक ने तीन ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया। यश ठाकुर ने चार ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट लिया। कृणाल पांड्या ने तीन ओवर की बॉलिंग की, कोई विकेट नहीं लिया। रवि बिश्नोई ने चार ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट लिए और मार्कस स्टोनिस ने एक ओवर की बॉलिंग की और कोई विकेट नहीं लिया। ये इनका लास्ट मैच में बॉलिंग का सीन देखने को मिला था। अब एक चीज और बता देता हूं आपको, इनकी टीम कुछ चेंज कर सकती है। देवदत्त पादिकल की जगह दीपक हुड्डा को मौका दे सकती है अपने स्क्वाड के अंदर, एक चीज ये। दूसरी चीज, अगर यहाँ पे मोहसिन खान फिट होते हैं तो अरशद खान की जगह मोहसिन खान खेल सकते हैं। ये एक दो पॉसिबल चेंज हो सकते हैं। बाकी हाई चांस आपको इनकी तरफ से यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अगर कोई और नया प्लेयर खेलेगा या कोई चेंज होगा वो मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा।
तो भाइयों वीडियो में आगे बढ़े और हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखें, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया ना तो डाउनलोड कर लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। इस साल आईपीएल 2024 के अंदर My11Circle App पे मेगा लीग के अंदर फर्स्ट प्राइज का स्टार्टिंग ही एक करोड़ से है, यानी एक करोड़ तो हर मैच में फर्स्ट प्राइज होगा ही होगा। उसके अलावा आपको दो करोड़ तीन करोड़ फर्स्ट प्राइज देखने को मिल सकता है। वही देखो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा कंपटीशन भी कम है तो आपके जीतने के चांस भी बढ़ सकते हैं। साथ ही देखो दोस्तों यहाँ पे आपको अगर आप अभी डाउनलोड करते हो ना डिस्क्रिप्शन के लिंक से तो आपको पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिलेगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करते हो हमारा coupon code D E T twenty use करते हो ना तो भी आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। तो कमाल की ऐप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle App download करो और खेलना स्टार्ट करो। अब देखो दोस्तों हम देख लेते हैं कोलकाता के प्लेयरों के रिकॉर्ड के बारे में। ये प्लेइंग इलेवन मान के चला मैं केकेआर की, जो मैंने आपको ऑलरेडी पीछे बताई थी। कोलकाता की तरफ से सबसे पहला नाम है Philip Salt, right hand batsman है, विकेट कीपिंग करता है। अगर हम इस साल आईपीएल की बात करें तो पहले मैच में चौवन, उसके बाद तीस, अठारह और जीरो, लास्ट मैच में जीरो रन बना के फ्लॉप हो गया था। उससे पहले लगातार तीन मैचों में डिसेंट परफॉर्मेंस था। मस्ट पिक प्लेयर है, टीम के अंदर रखना है, क्योंकि एक तो ओपनिंग करने आएगा तो बैटिंग से कॉन्ट्रीब्यूट करेगा, दूसरा विकेट कीपिंग से भी आपको एक्स्ट्रा पॉइंट दे सकता है। उसके बाद हमारे पास है Sunil Narine, right arm off break bowling कर लेता है, लेफ्टी बैट्समैन है। अगर हम लखनऊ के खिलाफ बात करें तो तीन मैचों में चौवालीस रन, बाईस के एवरेज और तीन विकेट है। इस साल आईपीएल की बात करें तो पहले मैच में दो रन एक विकेट, उसके बाद सैंतालीस रन एक विकेट, उसके बाद पचासी रन एक विकेट, उसके बाद सत्ताईस रन एक विकेट। देखो हर मैच के अंदर आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है, ये प्लेयर मस्ट पिक और चाहो तो ना तो कप्तानी वाइस कप्तानी भी दे सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है अंगकृष रघुवंशी, राइटी बैट्समैन है, तीन नंबर बैटिंग करने आ सकता है। अगर हम इस साल आईपीएल की बात करें तो दो मैच खेले हैं, चौवन और चौबीस रन बनाए लास्ट के दो मैचों के अंदर। लेकिन एक दिक्कत है कि सामने वाली जो लखनऊ की टीम है ना उसका बॉलिंग अटैक थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है, तो ऐसे में हो सकता है अंगकृष रघुवंशी उस लेवल का परफॉर्मेंस ना कर पाए। लेकिन अगर कोलकाता की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करे ना तो आपको बता दूं ये प्लेयर इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आएगा, उस केस में प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में अच्छा ऑप्शन रह सकता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Venkatesh Iyer, left hand batsman है। अगर हम इस साल आईपीएल की बात करें तो सात, पचास, पांच और तीन रन बनाए हैं अब तक, यानी एक मैच में पचास रन बनाए हैं, वो बनाए थे चेजिंग के वक्त। उसके अलावा लखनऊ के खिलाफ दो मैचों में चौबीस रन है बारह के एवरेज से। एक बात बताता हूँ, सिंपल सी बात, अगर यहाँ पे केकेआर की टीम सेकंड इनिंग के अंदर बैटिंग करे उस केस के अंदर वेंकटेश अय्यर को आप अपनी टीम में रख सकते हो। फर्स्ट इनिंग के अंदर इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं देता वेंकटेश अय्यर। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है श्रेयस अय्यर, राइटी बैट्समैन है, चार या पांच नंबर बैटिंग करने आ सकता है। लखनऊ के खिलाफ दो मैचों में छप्पन रन अट्ठाईस के एवरेज से। इस साल आईपीएल की बात करें तो जीरो, उनतालीस, अठारह और चौंतीस रन बनाए, पहले मैच में फ्लॉप था, उसके बाद तीन मैच में डिसेंट परफॉर्मेंस है। इस प्लेयर को मैं मेरी टीम में रखूंगा। और अगर आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो एक आधी टीम में कप्तानी वाइस कप्तानी वाला रिस्क भी ले सकते हो। अब तक उस लेवल की परफॉर्मेंस नहीं आई इस प्लेयर की, लेकिन ये प्लेयर कभी भी परफॉर्मेंस दे सकता है।
उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Nitish Rana lefty batsman, last के कुछ मैच नहीं खेला नीतीश राणा, ये मैच भी शायद ना खेले। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से रिंकू सिंह लेफ्टी बैट्समैन है। अगर हम रिंकू सिंह की बात करें तो लखनऊ के खिलाफ तीन मैचों में एक सौ तेरह रन छप्पन पॉइंट पांच की एवरेज से, काफी कमाल की एवरेज है छप्पन पॉइंट पांच की लखनऊ के खिलाफ। इस साल अगर हम आईपीएल की बात करें तो तेईस नौ छब्बीस नौ रन बनाए हैं, लेकिन एक दिक्कत है, अगर कोलकाता पहले बैटिंग करेगी तो रिंकू को मैं टीम में रखूंगा, सेकंड बैटिंग में शायद मैं ना रखूं। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Andre Russell right handed batsman है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करता है। देखो आंद्रे रसल की प्लस पॉइंट क्या है कि बैटिंग करेगा प्लस बॉलिंग करेगा, दोनों से फैंटेसी के पॉइंट देने के चांस है। इस साल आईपीएल की बात करें तो पहले मैच में चौसठ रन दो विकेट, उसके बाद दो विकेट, उसके बाद इकतालीस रन एक विकेट, उसके बाद दस रन जीरो विकेट। सिर्फ लास्ट वाले मैच में फ्लॉप हुआ है, उससे पहले हर मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस था और पहले मैच के अंदर चौसठ रन दो विकेट बना के फैंटेसी के अंदर कप्तान बना था, और वो मैच इसी ग्राउंड के ऊपर खेला गया था, तो इस ग्राउंड के ऊपर रिकॉर्ड भी काफी अच्छे आंद्रे रसल के, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से है Ramandeep Singh, right hand batsman है। देखो रमनदीप सिंह बहुत नीचे बैटिंग करने आता है, अगर आप कोलकाता के टॉप ऑर्डर के कम से कम दो या तीन प्लेयर ड्रॉप करके चलो ना, तब आप रमनदीप सिंह को अपनी टीम में मौका देना। लेकिन लास्ट जो मैच इस ग्राउंड के ऊपर खेला गया था ना कोलकाता और हैदराबाद का, उस मैच में रमनदीप सिंह ने पैंतीस रन बना के फैंटेसी की फर्स्ट रैंक की टीम में जगह बनाई थी, क्योंकि उस मैच के अंदर फिलिप सोल्ट चला था, उसके बाद सीधा ही रमनदीप सिंह चला था, उसके बीच में कोई भी प्लेयर नहीं चला था। तो ये चीज ध्यान रखना, अगर रमनदीप सिंह को ले रहे हो तो आपको कम से कम दो तीन प्लेयरों को ड्रॉप करके चलना पड़ेगा केकेआर की। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Mitchell Starc left arm fast medium pacer है। इस साल आईपीएल की बात करें तो एक मैच में दो विकेट निकाले, बाकी ऑलमोस्ट मैचों में फ्लॉप रहा है, लेकिन ये बॉलर अच्छा है, इसको मैं टीम के अंदर रखूंगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Varun Chakravarthy leg break spinner है। लखनऊ के खिलाफ दो मैचों में एक विकेट है। इस साल आईपीएल की बात करें तो पहले मैच में एक विकेट, उसके बाद जीरो, उसके बाद तीन विकेट, उसके बाद जीरो। इस मैच में मेरे को लग रहा है कम से कम दो विकेट तो निकालेगा वरुण चक्रवर्ती, तो इस प्लेयर को मैं मेरी टीम के अंदर रखने वाला हूँ। उसके बाद हमारे पास है हर्षित राणा। अगर हर्षित राणा खेलता है तो मैं इस प्लेयर को 101% टीम में रखूंगा। अभी तक आईपीएल के अंदर दो मैचों के अंदर एक मैच में तीन विकेट, एक मैच में दो विकेट निकाले हैं। तीसरे मैच में इंजर्ड हो गया था और चौथा मैच खेला ही नहीं था, लेकिन अगर खेलेगा तो टीम के अंदर रखूंगा। और अगर हर्षित राणा की जगह वैभव अरोड़ा खेलता है तो आप इसको भी टीम में रख सकते हो। Right arm fast medium pacer है। लखनऊ के खिलाफ एक मैच में दो विकेट है। इस साल आईपीएल के अब तक दो मैच खेले, एक मैच में तीन विकेट, एक मैच में दो विकेट। पावर प्ले में बॉलिंग करने आएगा, डेथ में बॉलिंग करने आ सकता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से सुयश शर्मा। देखो और आपको बता दूं बहुत सारे प्लेयरों के बारे में मैंने आपको अब तक बताया, लेकिन सुयश शर्मा एक ऐसा right arm leg break spinner है जिसको इस साल खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन लास्ट ईयर काफी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस था। एक चीज और, अब तक अनुकूल रॉय को बार बार इनकी टीम खेलने का मौका दे रही थी, जो कि एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, लेकिन लखनऊ की टीम में बहुत सारे लेफ्टी बैट्समैन है, तो ऐसे में हो सकता है इस मैच में लखनऊ कोलकाता की टीम अनुकूल रॉय को मौका ना देके सुयश शर्मा को मौका दे दे, जो कि लेग ब्रेक स्पिनर है। हो सकता है इंपैक्ट प्लेयर भी आपको देखने को मिल जाए। और सुयश शर्मा ऐसा अगर एक दो मैच में चला गया ना तो डायरेक्ट कप्तान वाइस कप्तान बन के निकल के आ सकता है, इस चीज ध्यान रखना।
तो ये आपको कोलकाता के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। हालांकि मनीष पांडे है, स्टेफन रदरफोर्ड है, के एस भरत, अगर इनमें से कोई खेलेगा तो उसके बारे में आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। और वहीं अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज यार लाइक वाला बटन दबा दो। अब देखो दोस्तों लखनऊ के प्लेयरों का रिकॉर्ड देख लेते हैं। ये प्लेइंग इलेवन मान के चलाऊं मैं लखनऊ की, जो मैंने आपको ऑलरेडी पीछे बताई थी। लखनऊ की तरफ से सबसे पहला नाम है Quinton de Kock, lefty batsman opening करने आता है। कोलकाता के खिलाफ चौदह मैचों में चार सौ पैंतालीस रन है, सैंतीस पॉइंट एक की एवरेज से। इस साल आईपीएल की अगर हम बात करें तो चार चौवन इक्यासी छह उन्नीस, दो मैचों के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस है, बाकी ऑलमोस्ट तीन मैचों में फ्लॉप रहा है। लेकिन इस मैच के अंदर प्रूव करने के लिए बहुत कुछ है इस प्लेयर के लिए, तो ये प्लेयर आपके लिए ट्रंप रहेगा, ग्रैंड लीग का चाहो तो कप्तान बना सकते हो। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से केएल राहुल राइटी बैट्समैन है। अगर हम बात करें कोलकाता के खिलाफ तो बारह मैचों में चार सौ इक्यावन रन है, पैंतालीस पॉइंट एक की एवरेज, काफी डिसेंट एवरेज है पैंतालीस पॉइंट एक की। इस साल आईपीएल के अंदर अट्ठावन, पंद्रह, बीस, तैंतीस, उनतालीस, एक मैच में पंद्रह रन बना के फ्लॉप हुआ, बाकी हर मैच में डिसेंट परफॉर्मेंस है। और राहुल का एक प्लस पॉइंट क्या है कि राहुल विकेट कीपिंग से भी एक्स्ट्रा पॉइंट देता है आपको, तो ऐसे में फैंटेसी की फर्स्ट रैंक की टीम में आने के चांस थोड़े ज्यादा रहते हैं। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से देवदत्त पादिकल लेफ्टी बैट्समैन तीन नंबर बैटिंग करने आता है। देखो यार अगर इस साल देवदत्त पादिकल का आप रिकॉर्ड देखोगे ना तो जीरो नौ छह सात तीन बहुत ही खराब रिकॉर्ड है इस साल अब तक। अगर आप इस साल डोमेस्टिक के अंदर रिकॉर्ड देखोगे तो पैंसठ, एक सौ इक्यावन, छत्तीस, पैंसठ, एक सौ इक्कीस, एक सौ पांच और एक सौ तीन। डोमेस्टिक के अंदर लास्ट के पांच मैचों में से तीन सेंचुरी चार सेंचुरी लगा चुका है, लेकिन इस साल उस लेवल का परफॉर्मेंस नहीं है। तो आपके लिए इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग का एक ट्रम्प खिलाड़ी रह सकता है देवदत्त पादिकल, याद रखना ग्रैंड लीग का ट्रम्प खिलाड़ी। उसके बाद हमारे पास है Marcus Stoinis, right hand batsman, right arm medium bowling कर लेता है। कोलकाता के खिलाफ दस मैचों में एक सौ तेरह रन, सोलह पॉइंट आठ की एवरेज और आठ विकेट है। इस साल आईपीएल की बात करें तो पहले मैच में तीन रन, दूसरे मैच में उन्नीस, तीसरे में चौबीस रन एक विकेट, उसके बाद अट्ठावन, उसके बाद आठ रन। देखो डिसेंट परफॉर्मेंस है, बैटिंग भी करता है प्लस बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, तो इस प्लेयर को मैं मेरी टीम में रखूंगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से निकोलस पूरन लेफ्टी बैट्समैन है। देखो और कोलकाता के खिलाफ अगर हम बात करें तो आठ मैचों में एक सौ बासठ रन, सत्ताईस पॉइंट आठ की एवरेज से। इस साल आईपीएल की बात करें तो चौंसठ, बयालीस, चालीस, बत्तीस, जीरो, लास्ट वाले मैच को छोड़ दो, बाकी हर मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस है, थोड़ा सा लेग ब्रेक स्पिनर के सामने फंस सकता है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से दीपक हुड्डा, अगर दीपक हुड्डा खेलेगा ना तो मैं मेरी टीम के अंदर ट्राई करूंगा, अब तक ज्यादा खेलने का मौका नहीं मिला है, कभी कभार बॉलिंग भी कर सकता हूँ ब्रेक। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Ayush Badoni right hand batsman है। कोलकाता के खिलाफ दो मैचों में चालीस रन बनाए अपने कैरियर में। इस साल आईपीएल की बात करें तो एक आठ जीरो बीस पचपन, लास्ट में जो पचपन रन थे, उससे पहले ऑलमोस्ट हर मैच में फ्लॉप था। अब बैटिंग थोड़ा नीचे करने आता है। अगर आप यहाँ पे आयुष बदोनी को अपनी टीम में लेके चल रहे हो तो उस केस के अंदर आपको यहाँ पे लखनऊ की तरफ से कम से कम टॉप ऑर्डर के दो या तीन बैट्समैन को ड्रॉप करके चलना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से Krunal Pandya lefty batsman, left arm orthodox spinner है। कोलकाता के खिलाफ बारह मैचों में एक सौ सत्तर रन है, इक्कीस पॉइंट दो की एवरेज और आठ विकेट है। इस साल आईपीएल की बात करें तो पहले मैच में तीन रन जीरो विकेट, उसके बाद तिरालीस रन जीरो विकेट, उसके बाद जीरो रन जीरो विकेट, दो रन तीन विकेट, तीन रन जीरो विकेट। सिर्फ एक मैच में तीन विकेट निकाले, बाकी विकेट से इतना कमाल नहीं कर पाया, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकता है।
उसके बाद हमारे पास है Mohsin Khan, left arm fast medium pacer. अगर मोहसिन खान खेलता है तो मैं टीम के अंदर रखूंगा, लास्ट वाला मैच नहीं खेला था इंजरी की वजह से। उसके बाद हमारे पास है Arshad Khan, left arm fast medium pacer है। अरशद खान को आप ग्रैंड लीग के अंदर मौका दे सकते हो क्योंकि अरशद खान ने लास्ट मैच में 20 रन बनाए, कोई विकेट नहीं लिया था। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर सकता है अरशद खान, इस वजह से आप ग्रैंड लीग की कुछ टीम मौका दे सकते हो। उसके बाद हमारे पास है Naveen ul Haq, right arm fast medium pacer है। देखो नवीन उल हक की अगर हम बात करें तो इस साल आईपीएल के अंदर दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक मैच छोड़ दो, हर मैच के अंदर विकेट निकाली है। और एक चीज और, अगर यहाँ पे लखनऊ की टीम पहले बॉलिंग करे तो नवीन उल हक डेथ में बॉलिंग करने आ सकता है। उसके बाद हमारे पास है Ravi Bishnoi, leg break spinner है। देखो रवि बिश्नोई को मैं मेरी टीम में रखूंगा क्योंकि रवि बिश्नोई है ना, वो कोलकाता ग्राउंड के ऊपर अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर स्पिनर को थोड़ी बहुत मदद मिलती है। बाकी केकेआर के खिलाफ सात मैचों में नौ विकेट निकाले इस प्लेयर ने। इस साल आईपीएल की बात करें तो एक wicket, zero wicket, zero wicket, एक विकेट, दो विकेट, एवरेज परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है। उसके बाद हमारे पास इनकी तरफ से यश ठाकुर, यश ठाकुर तो एक मस्ट पिक प्लेयर है यार। लास्ट मैच में एक विकेट, उससे पहले पांच विकेट, उससे पहले एक विकेट, डेथ ओवर में बॉलिंग करने आता है। कोलकाता के खिलाफ एक मैच में दो विकेट है, right arm fast medium bowling करता है। तो उसके बाद मयंक यादव शायद नहीं खेलेगा, अगर मयंक यादव फिट होता है और खेलता है तो हंड्रेड परसेंट टीम के अंदर रखना है, अगर फिट होता है खेलता है तो टीम के अंदर रखना है। उसके बाद हमारे पास है Manimaran Siddharth, left arm orthodox spinner है, उस लेवल का परफॉर्मेंस नहीं है लेकिन पावर प्ले के अंदर दो तीन ओवर की बॉलिंग करता है, कभी कभार एक दो विकेट निकाल के लेके जा सकता है। तो ये आपको लखनऊ के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। एक प्लेयर और है युद्धवीर सिंह चरक, अगर ये प्लेयर खेलता है तो right arm fast medium pacer है, चौबीस मैचों में सत्रह विकेट है। इस रिकॉर्ड पे मत जाइएगा, कभी कभार out of the box differential निकल के आ सकता है। तो ये आपको लखनऊ के सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों हम टीम की बात कर लेते हैं। मैंने एक बेसिक सी टीम बनाई है, जो मेरी फाइनल टीम होगी ना वो मैं आपको Telegram पे दूंगा। इस टीम में मैंने विकेट कीपर में लिया केएल राहुल, क्विंटन डिकॉक और फिलिप सॉल्ट को। बैटिंग में लिया निकोलस पूरन और रिंकू सिंह को। ऑलराउंडर में लिया सुनील नारायण, आंद्रे रसल और मार्कस स्टोइनिस को। और बॉलिंग में लिया यश ठाकुर, नवीन उल हक और मिचेल स्टार्क को। अब यहाँ पे कप्तानी वाइस कप्तानी की बात आती है। कप्तानी मैंने आंद्रे रसल को दी है, वाइस कप्तानी मैंने सुनील नारायण को दी है। मैं इन्हीं दोनों के साथ सीवीसी के अंदर गया हूँ। ये मेरी सेफ टीम है। फाइनल जो भी मेरी टीम होगी वो आपको Telegram पे दे दूंगा। वहीं अभी तक अगर आपने My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। My11Circle App पे इस साल मेगा जीएल के अंदर फर्स्ट प्राइज एक करोड़ से स्टार्ट है, यानी एक करोड़ तो हर मैच में फर्स्ट प्राइज होगा ही होगा। साथ ही आप दो करोड़ तीन करोड़ भी जीत सकते हो। कंपटीशन भी कम है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, My11Circle App download करो। तो देखो भाई ये मेरी तरफ से प्रेडिक्शन थी। एक चीज और, इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम भी और आदत भी लग सकती है, तो सोच समझ के खेलना। धन्यवाद।